हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 4.6 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। Examine the consistency of the system of equation. अब हमें यहाँ पे थ्री इक्वेशंस दे रखी है, हमें चेक करना है कि ये इक्वेशन जो है कंसिस्टेंट ऑफ सिस्टम को फॉर्म करती हैं या फिर इनकंसिस्टेंट को। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहला काम क्या होगा बच्चों, इनको हम कंपेयर करेंगे A one X plus B one Y plus C one Z is equal to D one से, A two X plus B two Y plus C two Z is equal to D two से, A three X plus B three Y plus C three Z is equal to D three से। अब ये चीजें मैंने इंट्रोडक्शन के अंदर बताई थी, अब बार बार से नहीं बताऊंगा मैं, ठीक है। जो हमारा ए मैट्रिक्स होगा वो कैसे आएगा हमारा, A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three की वैल्यू से, ठीक है। तो यहां पे कंपेयर कर लो, A one B one C one की वैल्यू क्या है वन वन वन, ये लिख दी। A two B two C two की वैल्यू क्या है टू थ्री टू, और यहां पे A three B three C three की क्या है हमारे पास ए ए और टू ए, ठीक है। उसके बाद एक्स मैट्रिक्स क्या होगी, वेरिएबल्स, कौन कौन से वेरिएबल एक्स वाई जेड है, तो एक्स वाई जेड। और कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू क्या है हमारी, यहाँ पे जो हमारी बी मैट्रिक्स बनेगी वो कौन कौन से कांस्टेंट हैं, D one D two D three, मतलब वन टू और फोर। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे कंसिस्टेंसी चेक करनी है। कैसे चेक होगी, यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए का सॉल्यूशन से निकाल लो। यहाँ पे वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, टू ए की थ्री से मल्टीप्लाई सिक्स ए, माइनस में टू की ए से मल्टीप्लाई टू ए। फिर सेकंड एलिमेंट पे चलेंगे, माइनस लिया जाता है, ये कट गया ये कट गया, टू ए की टू ए से टू से करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा फोर ए, टू की ए से करेंगे तो माइनस का टू ए, फिर प्लस में वन इंटू ये लाइन कट गई ये कट गई, ए की टू से मल्टीप्लाई टू ए, माइनस में थ्री की ए से मल्टीप्लाई थ्री ए। तो क्या आ गया यहाँ पे डिटर्मिनेंट ए का सॉल्यूशन, सिक्स ए में से टू ए गया तो हमारा टू ए, फोर ए में से टू ए गया तो two A minus A minus का टू ए, और यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का ए आ जाएगा। क्लियर है। यहां पे आएगा सिक्स ए में से टू ए गया फोर ए, ध्यान रखना ये कैलकुलेशन में थोड़ी सी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ये आ गया हमारे पास, तो यहाँ पे determinant A is equal to क्या आ गया फोर ए माइनस में टू ए और ए क्या हो गया थ्री ए। अब यहां पे देखो determinant A is equal to क्या आ गया A not equal to zero है, तो यहां पे क्या लिखेंगे determinant A not equal to zero. So system of equation are consistent. तो क्या है हमारे पास यहां पे कंसिस्टेंट है, बस ये काम करना था। अगर बच्चों हमारे यहां पे determinant A equal to zero आ जाता तो हमें क्या निकालना पड़ता, एडजॉइंट ए इंटू बी निकालना पड़ता, फिर उसके सॉल्यूशन से हम बताते कि हमारी जो इक्वेशंस हैं वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है।
समझ में आ गई? दो ही कंडीशन है। कंसिस्टेंट तो हम डायरेक्टली देख लेंगे, अगर यहां जीरो आता है तो हमें निकालना पड़ेगा एडजॉइंट ए इंटू बी, फिर हम बताएंगे उसके सॉल्यूशन से कि वो हमारा कंसिस्टेंट है या नहीं है। वो चीजें मैंने इंट्रोडक्शन में बताई हुई है, तो वो जरूर देख लेना। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you students for watching nexa classes video.